जोहार, नमस्कार, मैं आरती सिंह, आप देख रहे हैं TV45। 22 September को Jharkhand Chamber of Commerce के चुनाव होने हैं, वोटिंग होगी इस दिन। लेकिन इस बार ये चुनाव बहुत मायनों में खास होने वाला है। खास इसलिए कि इस बार सबसे ज्यादा इंडिपेंडेंट candidates होने वाले हैं। 14 उम्मीदवार ऐसे हैं जो किसी भी गुट से नहीं हैं। उनमें से भी खास ये है कि 3 महिला उम्मीदवार भी हैं और पहली बार कोई ट्राइबल महिला भी इस बार किस्मत आजमा रही है इस चुनाव में। हमारे साथ इस वक्त ऐसे ही इंडिपेंडेंट कैंडिडेट मौजूद है, मिलते हैं इनसे। ब-, पहले जो मैं जिनसे आपका तारुफ कराने वाली हूँ, रमेश कुमार साहू, अ, जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी नमस्ते नमस्ते।
और जिन ट्राइबल महिला उम्मीदवार की मैं बात कर रही हूँ, माला कुजूर जी हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है माला जी इस कार्यक्रम में आपका। तो देखिए, चुनाव बहुत खास होने वाले हैं, निर्दलीय उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और ये सिर्फ निर्दलीय का ही मामला नहीं है, मामला ये भी है कि क्या झारखंडी एक व्यावसायिक, अ, अगर आप देखें व्यावसायिक जगत में अगर अपना नाम कमाने निकले, और ये सही बात है कि अगर आप यहाँ से रांची में अगर आप कोई, अ, बाजार समिति, चाहे आप अपर बाजार चले जाएं, पंडरा बाजार समिति चले जाएं या फिर आप सैनिक मार्केट चले जाएं, क्या झारखंडियों का नाम आपने सुना है कोई बड़े व्यवसाय के तौर पर वहां पर हैं, उनका दबदबा हो? लेकिन ये चीजें अब सामने आएंगी और इसी, इन्हीं सब मुद्दों पर बात करने वाले हैं। रमेश जी, इस बार बहुत खास है चुनाव और खासकर झारखंडी हितों को लेकर, झारखंडी मुद्दों को लेकर आप जा रहे हैं, कैसे इसे, अ, खास बनाने वाले हैं आप?
हाँ, देखिए, इस बार जो चुनाव हो रहे हैं, एक तो परेश गटानी जी का गुट काम कर रहा है, दूसरा हम लोगों ने चौदह लोग हैं जो इंडिपेंडेंटली चुनाव लड़ रहे हैं और हम लोग तो ये मांग कर रहे हैं कि चुनाव का जो प्रक्रिया है, हर साल ज्यादा से ज्यादा लोग चुनाव लड़े और प्रक्रिया जो है ये कहीं न कहीं लोकतांत्रिक व्यवस्था बना रहे तो ये बेहतर होगा। इसीलिए हम लोगों ने कोई ग्रुप नहीं बनाया, कोई ये नहीं बनाया और हम लोगों ने एक चौदह कैंडिडेट का इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हम लोग हैं जो चुनाव लड़ रहे हैं और उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं कि लोग हम लोगों को वोट करेंगे और हम लोग कहीं न कहीं जीत के chamber के चुनाव में जाएंगे।
चलिए, अ, माला जी भी हमारे साथ हैं। माला जी, वुमेन बिजनेस टाइकून के तौर पर अगर हम jharkhand में किसी महिला को देखें तो शायद इक्का दुक्का नाम आपको, वो भी आप बहुत मुश्किल से याद कर पाएंगी, लेकिन इस बार आप किस्मत आजमाने जा रही, वो भी पहली ट्राइबल लेडी होंगी आप जो chamber कॉमर्स के चुनाव में हाथ आजमा रही। क्या बेसिक्स रहेंगे, किन मुद्दों को लेकर आप चुनाव में जाएंगी?
जी, सबसे पहले तो सबको नमस्कार और मैं धन्यवाद कहना चाहूंगी jharkhand chamber को, क्योंकि उन्होंने हमें जगह दिया है chamber में, और ताकि हम लोग मह-, खासकर महिला लोग इस, इस बार पहली बार इस चुनाव में तीन महिलाएं उतरी है और जिसमें से मैं भी हूँ, मैं ट्राइबल महिला, जो कि मैं सब कमेटी ट्राइबल चेयर, चेयरमैन हूँ वहां पर। और मैं चाह रही हूँ कि महिलाओं की भागीदारी जितना हो सके बिजनेस में आए और जो भी बिजनेस में आ रहे हैं उनके जितने भी मुद्दे हैं वो chamber के जरिए ही सॉल्व आउट होकर के आप, अ, काम कर सकते हैं। तो ये महिला लोगों के प्रति जो रुझान है, आपको इस इलेक्शन से पता चलेगा कि महिला लोग भी बिज़नेस क्षेत्र में आगे बढ़ सकती है। और मैं उन महिलाओं को आगे बढ़ाने का बिज़नेस क्षेत्र में मैंने वो बीड़ा ले लिया है। तो देखते हैं इस चुनाव में क्या रहता है और मैं कितना सक्षम हो पाती हूँ बाकी महिलाओं की भी आशा को आगे बढ़ाने के लिए।
चलिए, तो उम्मीद जगाएँगी कि जो महिला बिजनेसमैन, अगर वुमेन बिजनेसमैन अगर यहाँ पर आगे बढ़ना चाहती हैं तो कैसे माला कुजूर उनका साथ दे पाएँगी, कैसे वो एक आप कहें कि एक आइडियल बन पाएँगे। अब तो ये चुनाव के बाद पता चलेगा। रमेश जी से बात करें, रमेश जी आपका जो आपकी जो संख्या वो 20 है, उम्मीदवारी संख्या आपकी जो
नहीं, हम लोग हम लोग चौदह हैं और जो अपोजिट में हैं लोग वो इक्कीस हैं।
हाँ। अच्छा,
चौदह और इक्कीस हैं आज के दिन में।
ठीक है।
हाँ जी।
तो आपकी संख्या जो है जब आप चुनाव में जाएँगे वो नंबर?
देखिए, चुनाव में हम लोग तो यही चाह रहे थे कि दो ग्रुप तीन ग्रुप अगर इक्कीस इक्कीस के ग्रुप अगर चुनाव लड़ता तो आज अगर जीत की जो चीजें हैं कि 2000 वोट में होती हैं वो 700 वोट में हो जाती हैं, और अच्छे लोग के बीच में एक अच्छा हेल्दी कंपटीशन होता तो जो नए लोगों का जो बिजनेस में रुझान है या नया प्रतिभा है बिजनेस में, ये उभर के आता।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य है कि ऐसा लगा कि शायद इस बार चुनाव ही नहीं होना है, जो पिछला कार्यकारिणी है बीस का, वो बीस का बीस हो जाएँगे, अध्यक्ष को बदलना है तो एक आदमी को ले लीजिए और चुनाव करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे में मुझे लगा कि यहाँ तो कहीं ना कहीं लोकतंत्र की हत्या हो जा रही है और आने वाले समय में हमारे चार हजार लगभग हमारे सदस्य हैं, उनके जो बच्चे एमबीए करके, बीबीए करके, बीटेक करके आ रहे हैं बिजनेस में, तो उनकी नंबर कब आएगी, वो chamber पर कब राज करेंगे या उनके माध्यम से उनकी निखार कैसे होगी। तो इसलिए हम लोगों ने, मैंने कहा कि मैं तो इंडिपेंडेंट पहला हूं कि नॉमिनेशन करूंगा और नॉमिनेशन मैं करूंगा तो चुनाव कराना पड़ेगा। मैं शुक्रगुजार हूं chamber का कि मैंने जैसे ही नॉमिनेशन किया और अठारह लोग नॉमिनेशन कर दिए, उसमें चार लोगों को किसी न किसी कारणवश वापस मतलब करना पड़ा अपने नॉमिनेशन को, और आज के दिन में चौदह नॉमिनेशन हैं, तो चौदह लोग चुनाव में लड़ रहे हैं, उसमें एक मैं भी हूं। मैं अभी chamber में लैंड रिफॉर्म सब कमेटी का चेयरमैन हूं। इस chamber का शुक्रगुजार है कि मुझे यह प्लेटफॉर्म दिया और मैं वहां पे काम कर पा रहा हूं।
अच्छा, एक सवाल रमेश जी, Jharkhand Chamber of Commerce उस वक्त इसका गठन हुआ, पहला बोर्ड jharkhand का अगर कहीं दिखाई दिया था तो यही एक संस्था थी जहां पर यह बोर्ड लगा jharkhand का।
जी। जी।
उस वक्त jharkhand अलग भी नहीं हुआ था। मकसद यही था कि jharkhand के जो लोग हैं उन्हें व्यवसाय के क्षेत्र में कैसे आगे बढ़ाया जाए, उन्हें कैसे सामने लाया जाए। क्या अब तक jharkhand के अलग होने के बाद कहां तक बढ़ पाए हैं हम इस दिशा में?
देखिए मैम, ये तो आपने बहुत अच्छा सवाल किया। 1960 से ये संस्था चल रही है, उस वक्त Bihar हुआ करता था और ये छोटनागपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स कहलाता था। आ, मुझे जहाँ तक याद है, मैं रांची में ही पढ़ा लिखा हूँ, तो ये दो हज़ार, सॉरी उन्नीस सौ छियानवे के आसपास पहली बार jharkhand chamber का वहाँ पे बोर्ड बदल दिया गया, छोटनागपुर chamber को बदल करके jharkhand chamber किया गया। और दुर्भाग्य आप देखिए, इस राज्य में सबसे ज्यादा देश को मिनरल देता है और मिनरल जितने भी मिनरल्स वाले मतलब इंडस्ट्रिस्ट हैं या मिनरल यहाँ से निकाल के लेके लेके जो लोग जाते हैं वो कहीं ना कहीं इस राज्य के बाहर के लोग हैं। यहाँ का कोई लोग, कोई तिर्की, कोई महतो, कोई गोप, हम तो यादव भी नहीं बोलेंगे, गोप, आपने ऐसा नाम नहीं सुना होगा कि ये माइंस उनका है या उसमें ये कुछ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और ये तो माइंस की बात हो गया जहां सौ करोड़ हजार करोड़ की बात होती है। आप कह लीजिए तो बहुत बड़ा कपड़े का शोरूम अगर बोलेंगे तो वह भी कहीं ना कहीं हमारे jharkhand का लोगों का नहीं है। और chamber एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। मैं शुक्रगुजार हूं हमारे पूर्व अध्यक्षों का जिन्होंने इसका गठन किया और जिन्होंने एक प्लेटफॉर्म दिया बिजनेस का लोगों के बीच में। और लोगों का इससे सीखना चाहिए, जुड़ना चाहिए, क्योंकि ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ा संस्था है जो कहीं ना कहीं किन्हीं का भी सरकार होता है उसके ऊपर दबाव रहता है। तो मैं तो चाहूंगा कि लोग आए। मैं तो पहला इंसान हूं, मुझे लगता है कि मैं इस धरती पुत्र हूं और मैं चुनाव लड़ रहा हूं, तो मैं तो शुक्रगुजार रहूंगा chamber का कि मुझे वहां तक पहुंचने का मौका दिया, मेरे हाँ प्लेटफॉर्म मिला।
प्लेटफॉर्म मिला। आप कहीं भी किसी बड़े बिजनेसमैन के तौर पर अगर आप किसी का नाम लें तो आपको शायद कोई कुजूर मिलेंगे, शायद कोई तिग्गा मिलेंगे, शायद कोई तिर्की मिलेंगे जिनका कुछ बड़ा शोरूम है, जैसा कह रहे हैं रमेश जी, और इसमें वाकई सच्चाई है। क्या jharkhand के लोगों को व्यवसाय करना नहीं आता? और वो बात के साथ साथ ये भी कि महिला होकर इस जगह पे अपनी पहचान बनाना, क्या चैलेंजेस नहीं है? एक महिला होकर एक बड़ा बिजनेस सेटअप लाना, अपना नाम कमाना कितना मुश्किल होता है?
जी, बहुत ही अच्छा सवाल है सबसे पहली बात तो। और मैं सबसे पहली बात ये कहना चाहूंगी, ट्राइबल्स के लिए ये पहली पीढ़ी है जो बिजनेस क्षेत्र में आ रही है, पाँव कदम रखा है। तो मैं और महिलाओं के लिए तो चाहे वो ट्राइबल्स हो या कोई भी हो, उनके लिए एक हर जगह में उनको कंपटीशन झेलना पड़ता है, बहुत सारी यातनाएं सहनी पड़ती है, बहुत सारे चीजों से लड़कर आगे बढ़ना पड़ता है। उसके बाद में हम कुछ चीजों से डील कर पाते हैं, तो बहुत ही चैलेंजिंग हो जाती है हर महिला के लिए, बात ट्राइबल की नहीं है, सिर्फ हर महिलाओं के लिए हो जाती है।
महिलाओं के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, हाँ,
बहुत मुश्किल होता है, चाहे आप बिजनेस कर रहे हो या कहीं सर्विस कर रहे हो, किसी भी फील्ड में, है ना।
किसी भी सेक्टर में, हाँ।
और बिजनेस में जाए तो वहाँ हर प्रकार के लोगों से आप मिल रहे हैं, तो चीजें बहुत ही आपके लिए कंपटीशन ज्यादा हो जाता है यहाँ पर। तो हमें कोई ना कोई लोग लीडर चाहिए हमारे सर के ऊपर जो हमें उस चीज में गाइडेंस कर सके, प्रोटेक्शन दे सके। तो मैंने सोचा कि इस चीज को मैं लीड करती हूँ कि किसी भी प्रकार छोटा बिजनेस हो या बड़ा बिजनेस हो, उनके उनकी एक अलग पहचान बने। और मैं मेरा सपना है कि jharkhand की महिलाएं बिजनेस क्षेत्र में आगे आए और वो अपना नाम सिर्फ jharkhand तक ही सीमित ना रहे, वो jharkhand से बाहर जाए, ठीक है। और सिर्फ कहते हैं महिलाएं, जैसे बहुत सारी हम मुश्किलें देख सकते हैं महिलाओं के लिए, जो पलायन वाली चीजें हैं वो सब चीजों को हमें रोकथाम करना है, सिर्फ सरकार के ऊपर निर्भर नहीं रखना है, ये सब चीजों से बच।
एक एक सवाल मेरा पर्सनल है माला जी, देखिए jharkhand की महिलाएं कितनी मेहनती होती हैं ये पूरी दुनिया जानती है। jharkhand की महिलाओं को मेहनत करना क्या होता है, jharkhand की महिलाओं से पुरुषों को भी सीखना चाहिए। विश्व में अगर आप देखिए jharkhand की महिलाओं का नाम इसलिए भी है कि यहाँ की महिलाएं सबसे ज्यादा मेहनत करने वाली होती हैं, जो ट्राइबल महिलाएं हैं। उनको अगर व्यावसायिक जगत में आना है तो उनके लिए सिर्फ चैलेंजेस ये नहीं है कि वो अपना घर छोड़कर, परिवार छोड़कर आ रही हैं, बल्कि ये भी कि मेल डोमिनेंस, जहां पर पुरुष की प्रधानता है, वहां लड़ना है। साथ ही साथ जिस समुदाय से आ रही हैं उस समुदाय से निकलकर उस समुदाय में अपनी पहचान बनानी है जहां पहले से लोगों का कब्जा है। तो इतना आसान होगा क्या?
आसान तो कुछ नहीं होता है। घर से निकलना है तो ये सोचकर निकलना है कि बिना हाथ पांव चलाए काम नहीं होगा, तो इसलिए आप घर से निकल रहे हो तो आप प्रिपेयर्ड रहे, चाहे वो बिजनेस क्षेत्र है या कहीं सर्विस के लिए जा रहे हैं। महिलाओं को हमेशा सतर्क रहना पड़ता है। तो ये आप पर निर्भर है कि आप घर में रहना पसंद करते हैं, करना चाहती है, चार दीवारी में रहकर खुश रहना चाहती है, या उस चुनौतियों के एक्सेप्ट करते हुए आप बाहर निकलना चाहती हो, क्योंकि ये आपकी खुद की जिंदगी की बात हो जाती है और आपको देखते देखते बाकी महिलाएं भी है, उन्हें प्रेरणा मिलती है।
उन चुनौतियों को
तो मुझे लगता है कि ऐसी बहुत सारे क्षेत्र हैं, आप काम कर सकती है और हम लोग मिल करके अपने jharkhand का नाम रोशन कर सकते हैं।
मतलब आपकी हिम्मत बाकी कई महिलाओं को आगे बढ़ने की प्रेरणा दे सकती है अगर आप खड़ी होती। रमेश जी, अगर आपको मौका मिलता है, जाहिर तौर पर आप इसलिए आए हैं कि आपको एक प्लेटफॉर्म अगर मिला है तो आप वहां तक भी पहुंचेंगे जिसके लिए आपने कदम बढ़ाया है। अगर मौका मिलता है तो गोल्स क्या होंगे रमेश जी के इस सेक्टर में?
आ, मैं मेरा तो पहला गोल्स होगा कि जो मेरे जैसा मैं इस प्लेटफॉर्म को आज आ, कहीं ना कहीं जो मुझे जगह मिला है और मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, तो मैं चाहूंगा कि मेरे ऐसे और भी झारखंडी जो बच्चे हैं और जो लोग हैं, जो आज के दिन में नई पीढ़ी है, जो कहीं ना कहीं इतनी सारी पढ़ाई करके बाहर से आ रही है, और उनके पास तो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि वो इस धरती का धरती पुत्र हैं, उनके पास जमीनें भी हैं, उनके पास बहुत तरह का रिसोर्सेस भी हैं, तो उसको सही दिशा में यूटिलाइज करके chamber का प्लेटफॉर्म को यूज करके और वो आगे बढ़ेंगे। इसमें दोनों की भलाई है। जो एग्जिस्टिंग बिजनेसमैन है, बिजनेस हाउसेस हैं, जो इंडस्ट्री चला रहे हैं, जो बड़े बड़े माइंस चला रहे हैं, उनको भी कहीं ना कहीं जंगलों में, गांव माइंस तो कहीं ना कहीं जंगलों में होती है, उनको भी कहीं ना कहीं लोकल लोगों के साथ, लोकल जो ही लोग हैं उनके साथ काम करना पड़ता है, तो शायद उनके लिए भी ये बहुत आसान हो जाएगा। सपोज कीजिए कि आप नोवामुंडी में कोई माइंस चला रहे हैं या सरंडा जंगल में चला रहे हैं। अब सरंडा जंगल की बात तो ऐसा है कि वहां आप हिंदी में पानी मांगेंगे तो शायद लोकल पर्सन पानी नहीं समझता है, क्योंकि पानी को वहां द आ बोलना पड़ता है।
अच्छा।
तो अब अब वहां पे आपको कोई ना कोई एक लोकल पर्सन की जरूरत पड़ती है। अभी आप कोई लोकल पर्सन जो लेते हो वो हायर करते हो, आप हायर नहीं करके आप बिजनेस में दो परसेंट का पार्टनर बना लेते हो, तो आपके दोनों चीजें हो जाती हैं।
हम्म, हम्म,
एक तो आपको सपोर्ट भी मिलता है ऑनेस्टली, और दूसरी जो है ये प्रॉब्लम भी आपकी सॉर्ट आउट हो जाती है।
हम्म।
तो दोनों के लिए अच्छा होगा जो हमारे झारखंडी लोगों का प्रतिभा है।
मतलब कॉम्बिनेशन और कोऑर्डिनेशन, ये दोनों चीजें अगर हो तो jharkhand के लोग भी आगे बढ़ेंगे,
जी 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 आगे बढ़ेंगे और उनके साथ साथ जो एग्जिस्टिंग लोग हैं, जो इतने बड़े बड़े हाउसेस चल रहे हैं, उनके लिए भी आसानी हो जाएगी।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म।
मेरा तो यही मानना है और मैं तो यही, यही मेरा गोल रहेगा।
अच्छा, म-, अ, मैं एक ये भी सवाल बनता है कि, अ, jharkhand के लोगों के लिए ये अगर ये chamber बनाया गया कि jharkhand के जो लोग हैं वो आगे बढ़े व्यवसाय के क्षेत्र में, मुश्किलें कहाँ आई, परेशानियां कहाँ आई, रोड़े कहाँ लगे कि आज भी देखिए जो मैंने बाकायदा नाम भी लिया कि जो jharkhand के मूल निवासी हैं, जो jharkhand के वास्तविक रहने वाले लोग हैं, वो इस सेक्टर में अब तक अपनी पहचान बनाने से मुझे नहीं लगता कि आप दस नाम भी उंगलियों पर गिना पाएंगे। क्यों, क्या रही ऐसी दिक्कतें?
देखिए, ये परेशानी इसलिए भी रही है कि जो हमारे यहाँ के लोग थे वो बहुत शांति प्रिय लोग थे। jharkhand का जो लोग, जो हमारा इतिहास रहा है, बहुत शांति प्रिय रहा है। और हमारे पास पहले इतनी सारी जमीनें थी, हमारी जो ख्वाहिशें थी बहुत बड़ी नहीं थी। हमें कपड़ा भी नहीं पहनने आता था, मुझे घड़ी भी नहीं चाहिए, मुझे गाड़ी भी नहीं चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। मैं उतना खेती उगा लेता हूँ और खेती में मुझे बहुत सारा चीज खाने की जरूरत नहीं थी। तो इन, इन्होंने कभी ये सोचा नहीं कि मुझे बहुत आगे बढ़ना है। इसका कहीं नहीं कहीं खमियाजा हुआ कि इस दिशा में चीजें आगे नहीं बढ़ी, लोग बाहर से आए, बाहर से सब चीज करते चले गए। अब जो नई जनरेशन आ रही है, ये जनरेशन बहुत पढ़ा लिखा आ रहा है, ये जनरेशन कहीं ना कहीं करियर बेस्ड में आ रहा है। और पुराने जनरेशन और पुराने बिजनेस घराने से हमारी नई जनरेशन अगर मैच करती है तो दोनों के लिए इसकी बेनिफिट्स होगी jharkhand में।
हम्म।
यह नहीं कि सिर्फ हमारी झारखंडियों के लिए बेनिफिट्स होगी, जो बाहर से लोग इंडस्ट्री चला रहे हैं और जो माइंडसेट चला रहे हैं उनके लिए भी मेरा मानना है कि बहुत ही बढ़िया चीजें होंगी और बहुत अच्छा से वो काम होगा।
बिल्कुल। अ, माला जी देखिए, अ, बातें सिर्फ इसलिए नहीं है कि jharkhand के लोग कैसे इस सेक्टर में अपनी पहचान बनाएं। मैं आपसे पर्टिकुलर महिलाओं के लिए सवाल इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि ये बिल्कुल हमारे लिए भी प्राउड मोमेंट होगा कि अगर chamber में कोई ट्राइबल महिला, कोई ट्राइबल फेस ऐसा कोई आता है जो वुमेन, पूरे वुमेन को रिप्रेजेंट करने वाला है, तो ये हमारे लिए भी गर्व की बात होगी। तो मुझे बस ये जानना है कि एक ट्राइबल कह लें आप या जनरल कह लें, महिलाओं के लिए घर में पहले से ही मुसीबत कम नहीं होती, वहां से लड़के वो बाहर निकलती हैं, ये आप भी बखूबी जान रही हैं, मैं भी समझ रही हूँ। लेकिन उसके बाद जब आप पब्लिक सेक्टर में आती हैं, वहां पर चैलेंजेस उससे दस गुना ज्यादा होते हैं। वहां पर जाकर अपना नाम कमाना, लोगों के लिए प्रेरणा बनना, क्या ऐसा कुछ बहुत कुछ विजन लेकर ही आप आ रही होंगी? क्या विजन है, क्या कुछ करना है, कैसे करना है?
जी, विजन तो है और इसलिए मैंने संस्था भी खोला है स्पेशली, जिसका नाम है नेमा वैली फाउंडेशन, जो स्पेशली महिलाओं के लिए काम करती है। तो यहाँ मेरे से काफ़ी सारी महिलाएं जुड़ी हैं ऑल ओवर jharkhand में, क्योंकि मैंने उनको रोजगार देने का भी काम किया है। तो एक तो मैं चाह रही थी कि पलायन रुके, जो महिलाएं बाहर जा रही है और शोषित होकर आ रही है, ठीक है, तो वो सब चीजें बचेंगी। यहाँ पर अगर रोजगार के लिए हम लोग ये जगह बना देंगे, क्योंकि वो लोग हर क्षेत्र में काम कर सकते हैं, उनके लिए ऐसी परिस्थिति ना हो कि उन्हें बाहर जाने का मौका मिले या शोषित होकर के आए, ठीक है। तो एक तो रोज कहते हैं पलायन वाला बात कहा मैंने।
हाँ, हाँ, हाँ।
दूसरी है रोजगार को जितना हो सके ज्यादा आप स्प्रेड करना है आप किसी भी फील्ड में, क्योंकि jharkhand को आप ऑलरेडी जानते हैं ये रिच है मिनरल आयरन और और बहुत सारी चीजें हैं, यहाँ के फूल पत्ते हर चीज में आप उसमें खूबी निकाल सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
जैसे हमारा ये हर्बल, हमारी महिलाएं हर्बल के सोप्स भी बनाते हैं, जो खासकर पलाश के बनते हैं, नीम के नीम के बनते हैं, एलोवेरा के बनते हैं, जितने मेडिसिनल।
हम्म।
तो इन सब चीजों से आप रोजगार उत्पन्न खुद करा सकती है, आप घर बैठे भी काम कर सकती है। तो ये तो मैंने एग्जांपल दिया है।
और अब तो वो ब्राउन राइस जो मतलब यहाँ जो हमारी खासियत होती थी, अब वो बड़े बड़े देखिए पैकेट्स में बाकायदा ब्रांड्स के साथ बिक रहे हैं।
बिल्कुल, अब ब्राउन राइस बोल सकते हैं या इसको गोड़ा गोड़ा चावल भी बोल सकते हैं, ठीक है, ढेकी खूटा चावल सब, ये सब अभी मार्केट में आ रही है, लोगों को इसका वैल्यू नहीं पता है।
हाँ, हाँ। हाँ।
और ये सही बात, हाँ, ग्लोबलाइजेशन के दौर में देखिए ये सब बाहर निकल के आ रही है, ब्रांडिंग वे में आ रही है, इसका लोग महत्व समझ रहे हैं, ठीक है।
और अब ग्लोबलाइजेशन के दौर में देखिए।
तो ये सब बहुत अच्छी बात है। और ये कहाँ से निकल रहा है? किसी ट्राइबल क्षेत्र से ये उगाई हुई चीज है। तो ये हमारे कोरोना में ही आप साबित देख सकते हैं, जो सबसे ज्यादा हेल्दी वाला कैटेगरी में देखिएगा तो हमारे ट्राइबल्स लोग बहुत ही सुरक्षित थे इस मामले में, उनको किसी दवा दारू की जरूरत नहीं थी, हॉस्पिटल की रिक्वायर्ड नहीं पड़ी।
नहीं थी, हाँ। हम्म।
तो कहीं ना कहीं हमारा खान पान है जो हमें उस चीज से बचा बचाते आया है। तो बिल्कुल, हाँ, तो आप खान पीन जैसे चीजों को भी ला करके वो ब्रांडिंग दे सकते हैं, उस पर वर्कआउट कर सकते हैं।
तो उन चीजों की अब ब्रांडिंग की जरूरत है, उनको प्लेटफॉर्म देने की जरूरत है। हम्म। हम्म।
तो रोजगार के लिए है, बस चाहिए कि मन की आपको कुछ करना है, तो रोजगार के लिए बोलिएगा तो आप खुद कोशिश कीजिए, आप उत्पन्न कर सकते हैं, आप एक दूसरे के लिए उत्पन्न करा सकते हैं, तो ये प्रेरणादायक रहेंगी।
मतलब कि आपको कुछ करने की जरूरत अगर है तो वो ये कि आप जिन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं, jharkhand जिन चीजों के लिए जाना जाता है, अगर आप बेसिकली अगर उन्हें प्लेटफॉर्म देते हैं तो ये रोजगार का बेहतर अवसर दे सकता है। एक आखिरी सवाल रमेश जी, मैं ये जरूर पूछूंगी आपसे, कि महिलाओं के लिए ही सिर्फ दिक्कतें नहीं हैं, jharkhand में झारखंडियों को एक व्यवसायी के तौर पर जानना ये भी बड़ी दिक्कत है। ये दिक्कत कैसे दूर करेंगे?
देखिए, अब तो यही मैं हमने कहा ना कि जो हमारी अपनी पृष्ठभूमि है या हमारा जो कल्चर है, इस कल्चर को जिसने अपनाया, आज जो हम लोग अपना रखे हैं। अभी हमारी बहन कह रही थी कि कोरोना में बहुत तरह का जो हमारी लोग कहीं भी कोरोना है, आप कोरोना में मैं तो बोलता हूँ आप jharkhand की बात नहीं, पूरे देश में आप शायद देख लें, कोई रिक्शा चलाने वाले को कभी कोरोना में एडमिट होते हुए आप लोगों ने देखा नहीं देखा। उन्होंने अपनी स्टेमिना, अपनी ऐसी चीजें बनाई और उनको बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट्स भोजन नहीं मिलता है, तो ऐसे किए। तो हमारे जो jharkhand में अभी भी इतने तरह की जड़ी बूटी, इतने तरह का चीजें, जैसे आपने गोड़ा धान, वो ब्राउन राइस, आप तो ब्राउन राइस बोलती हैं, मैं तो उसका गोड़ा धान बोलता हूँ।
हम्म, हम्म, हाँ। नहीं, वो ब्रांडिंग ब्राउन राइस के नाम से हो रही है।
हाँ, तो अब बताइए, मैं अभी बिलीव नहीं करेंगे, मैं मड़ुआ का आटा मैं मैं खुद से पैकिंग करके और बेंगलोर भेजता हूँ।
हाँ,
मैं यहाँ पे हमसे मड़ुआ आटा आप लेंगे शायद मैं नब्बे रुपए केजी दूंगा, बेंगलोर में चार सौ रुपए केजी हमारा मड़ुआ का आटा बन के बिक रहा है।
हाँ।
और वो बेचने वाले भी कौन है, कोई बहुत बड़े बिग हाउसेस हैं। तो ऐसा चीज हमारे गांव के जो युवा हैं, मैं एक मड़ुआ आटा कर रहा हूं, वो बहुत सारा चीज है जो हमारे लोग कर सकते हैं और chamber के थ्रू जुड़ करके, चूंकि उनका पहुंच वहां तक मुंबई तक नहीं है, लेकिन chamber से जुड़ेंगे तो chamber का लोगों का पहुंच वहां तक है। तो ये ब्रांडिंग होती है, बिजनेस का एक अपॉर्चुनिटी मिलेगा। जी।
तो इस कुछ इस तरह से अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। तो देखिए, अब हाँ बिल्कुल आप कर सकते हैं, वोट की अपील भी करना चाहते हैं, 22 तारीख को चुनाव है।
जी। जी।
जी।
जी, देखिए, बाईस तारीख को नमस्ते, बाईस तारीख को chamber का चुनाव है और मैं रमेश कुमार साहू आपके सामने प्रस्तुत हूं। मेरा सीरियल नंबर बीस है। आप मुझे वोट करें और वोट करके मुझे एक सेवा करने का मौका दें। धन्यवाद।
चलिए माला जी से भी, माला जी आप भी वोट अपील कर लीजिए।
जी, मेरा नाम माला कुजूर है और मैं इस बार पहली बार chamber इलेक्शन में उतरी हूँ। मेरा सीरियल नंबर टेन है और मैं सभी लोगों से, मेंबर से कामना करती हूँ कि वो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वोट दे और मैं बाकी लोगों से स्नेह और प्यार चाहती हूँ ताकि आप इलेक्शन के बाद भी हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।
और देखिए स्पेशली माला जी के लिए मैं ये कहूंगी कि पहली ट्राइबल महिला कैंडिडेट हैं। अगर आप चाहती हैं कि महिलाएं आगे बढ़े, jharkhand की महिलाएं आगे बढ़ें और बिजनेस में अपना नाम कमाएं, वो बाकियों के लिए प्रेरणा स्रोत बने, तो जरूर वोट करिए। फिलहाल इस खास कार्यक्रम में मेरे साथ इतना ही, दीजिए इजाजत। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए TV45 जोहार।